हमास के हमले के बाद इस्राइल की जबावी कारवाई को भारी पड़ता देख तुर्की के राष्ट पती एर्दोगन अपने असली रंग में आ गए हैं मुसल्मानों के सबसे बड़े मसीहा बनने की कोशिश में उन्होंने गाजा पटी पर इस्राइल के जबावी कारवाई को नरसनहार तक बता दिया लेकिन एर्दोगन के भूल गए कि हमास को पालने वाला उनका ही देश तुर्की है हमास के शेश आतंगवादी तुर्की के ही पासपोर को रखते हैं तुर्की में हमास का राजनितिक मुख्याले भी है इतना ही नहीं ये भी पता चला है कि इसराइल पर हमले के लिए रोखें बनाने का मटेरियल भी तुर्की से ही गाजा पत्ती में हमास के आतंगबादियों तक पहुचा था। ऐसे में एर्दोगन को हमास के हमलों की जिम्मेदारी खुद लेनी होगी। एर्दोगन ने इसराइल को कबजादारी भी करार दिया लेकिन वो फिर भूल गए कि तुर्की ने भी साइप्रस के एक बड़े भूभाद को अवैत तरीके से अपने कबजे में रखा है। एर्दोगन ने गाजा पट्टी पर इसराइल की नाकाबंदी और बंबारी की निंदा करते हुए इसे नरसंहार बताया था। उद्वार को तुर्की की संसद में सत्ता रूड एकी पार्टी की सदस्यों से बात करते हुए। एर्दोगन ने कहा कि युद्ध में भी नितिकता होती है लेकिन हफते के अंत में भड़की हिंसा ने बहुत गंबेड तरीके से इसका उलंगन किया है। उनने कहा कि लोगों को उनकी सबसे बुनियादी जरूरतों को पूरा करने से रोकना और उनके घरों पर बंबारी करना जहां वो रहते हैं। विचली और पानी सब्ताई को काट देना हर तरह के शर्मनाग तरीके का उप्योग करके संघर्ष करना एक यूद्ध नहीं है ये एक नर्सनहार है। एद्रोगन ने आगे कहा कि अंखुले तोर पर इस्राइली शेत्रों में नागरिकों की अत्या का विरोध करते हैं। इसी तरह हम गाजा में अंधा दुन्द लगातार बंबारी में निर्दोश नागरिकों के नर्सनहार को कभी सुईकार नहीं कर सकते। तुर्की के लिए साइप्रस एक ऐसा मुद्दा है जिसे छेडने पर वो हर बार बिल बिलाने लगता है। पिछले साल एद्रोगन ने सैयुक्त राष्ट में जब कश्वी का मुद्दा उठाया था तब भारती देश मंत्री ने बिना किसी देरी के साइप्रस गाज से घर कर दिया। जैशंकर ने दो टूप कहा था कि तुर्की सैयुक्त राष्ट के प्रस्ताव के हिसाब से साइप्रस बुद्दे का शांतिपूर्ड हल निकाले। आखिर क्या है साइप्रस बुद्दा और क्यों है तुर्की की ये कमजोर नस्थ आईए समझते हैं। तुर्की और साइप्रस विवाद बहुत पुराना है। इसकी शुरुआज उनिस्व चौटतर में तब हुई जब तुर्की ने साइप्रस के उत्तरी इससे पर आक्रमण कर एक बड़े भुबाग पर अवैद कबजा कर लिया था। उस वक्ट साइप्रस में सेने विद्रो हुआ था जिसे ग्रीज का समर्थन प्राब्द था। इस विद्रो में तुर्की को एक और मौका नसर आया और उसने ग्रीज को मजा चखाने के लिए साइप्रस पर आक्रमण किया और एक बड़े भुबाग पर कबजा कर लिया। किसी समय साइप्रस का उत्री इलाका टूरिस्ट से भरा रहता था इस इलाके में कई बड़े होटल, रिजॉर्ट और टूरिस्ट स्पोट थे लेकिन तुर्की के गबजे के बाद ये पूरा इलाका विरान हो गया तुर्की ने इस इलाके में लगभग 35,000 सनिकों को तैनाद क के लिए दूसरे देशों में जाना पड़ा, हलाकि उस वक्त लगभग 20,000 साइप्रस की लोगों ने अपने घरों को छोड़ने से इंकार कर दिया, इसके बाद तुर्की की सेरा ने इन लोगों के खिलाब इतने अत्याच्यार किये कि इने भी अपना घर छोड़कर दूसरे मुलकों में शरण लेने के लिए मजबूर होना पड़ा, विडियो डेस्क अमरुजाला.com